मैं रेखा Meher garden से आपका स्वागत करती हूँ। और कैसे आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप बहुत अच्छे होंगे और गार्डनिंग में मस्त होंगे। और क्या कहूँ, वीडियो की शुरुआत इस सुंदर सुंदर फूलों से। और आज मैं आपको एक नई चीज़ बता रही हूँ। ये देखिए, आज मैं एक बेस्ट फर्टिलाइज़र बनाऊँगी जो आप खुद अपने घर में बना सकते हैं। और ये देखिए, ये सब्जी के मेरे घर के कुछ छिकल्स हैं और इसमें ये नींबू है और इसमें अनार है। आप फल और जो भी आप घर में सब्जी यूज़ करते हैं उसका आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही ऑर्गेनिक है और बरसात के समय हमारे पास जो खाद की कमी हो जाती है तो हम ये सब कुछ ऐसा फर्टिलाइज़र बनाएंगे जो हमारे पौधों के लिए बहुत ही अच्छा होगा। तो ये देखिए, ये एक टब में मैंने लिया है। इसमें मैंने जो भी मेरे घर में सब्जियां यूज होती हैं उनको मैंने इसमें डाल लिया है और इसको मैं पानी डाल दूंगी इसके में। तो ये ये बहुत ही ऑर्गेनिक है, इसमें सब कुछ मात्रा में हमारे पौधों को मिल जाता है। तो इसमें मैं इतना पानी डालूंगी कि ये जो मेरा सब्जी है वो इसमें पूरी तरह से डूब जाए। तो ये मैंने देखिए, मैंने ये इसको पानी में फिल कर लिया है। ये हमको है ना, ये पूरी ओवरनाइट चौबीस घंटे के लिए पानी में डालना पड़ेगा। डाल के हम इसको ढक के और रख देंगे। ये इतना अच्छा बेस्ट ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बन के तैयार होगा कि हमारे पौधों के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो मैं चौबीस घंटे के बाद आपसे मिलूँगी।
और देखिए दोस्तों, मैंने ये ना ओवरनाइट भिगो के रखा है और ये 24 घंटे हो गए हैं मेरे इस पानी को। और ये इस वाले पानी का यूज़ मैं अपने पौधों में करूँगी। इसमें सब कुछ मिल जाता है, इसमें नाइट्रोजन भी है, फास्फोरस भी है और इसमें कैल्शियम भी मिल जाएगा। इसमें आप ये नींबू होने से इसकी मिट्टी को एसिडिक भी बना देगी मिट्टी। तो ये सब पानी हम अपने पौधों में अप्लाई करेंगे, इससे पौधे बहुत ही हेल्थी होंगे। बरसात का मौसम होता है ना, तो फिर हम लोग कर नहीं पाते हैं, अपनी खाद वाद नहीं डाल पाते हैं। तो इसके लिए अभी ये वाला पानी मैं अपने पौधों को यूज़ करूँगी। तो इसके लिए मैंने ये देखिए, मैं इसको इस पानी को अभी मैं इससे लूँगी। ये देखिए, इसमें हम ये पानी को छान लेंगे।
आप इस, इसको ना आप 24 घंटे ज़रूर रखिएगा, नहीं तो ये इसके जो भी पोषक तत्व है इस पानी में मिल जाएंगे। तो इसको हम लोग छान लेंगे और ये जो छान के हैं ना, फिर ये जो पानी रेडी हो रहा है ये हम अपने पौधों में डाल देंगे। और इसके लिए मुझे एक मग ये पानी लिया है, तो हम इसमें ना एक मग्घा और पानी डाल के इसमें डाल के, तो ये मैंने जो डाला हुआ है ये बहुत ही अच्छा है। नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाशियम, मैग्नीशियम और इसमें सब कुछ है। तो ये जिंक है, सब कुछ इसमें मिल जाएगा। तो हम अपने पौधों को, ये टोटली ऑर्गेनिक है और ये बहुत ही अच्छा होता है और मैं अपने पौधों को यही पानी अप्लाई करती हूँ। और चलिए मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये जो मेरे पौचुलिका आ रहे हैं, तो मैं ये ही सब इस, इस, इस पानी को इसी में अप्लाई करती हूँ और ये पानी बहुत ही अच्छा होता है। तो मैं ये सब में ये वाला पानी डाल देती हूँ। आप लोग भी अपने, और ये, ये जो बाद में बचता है ना, तो इस, इसमें फिर से भी आप पानी डाल सकते हैं और फिर से आप 24 घंटे के लिए रख दीजिए, तो आपका फिर से रेडी हो जाएगा। ये पानी देखिए आप कितना रिच है और इस पानी की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। तो आप लोग भी अपनी ये सब्जियां फेंके ना, और जब ये सब्ज़ी अच्छे से गल जाए तो इनको किसी भी आप इनका फिर से डिकम्पोज़ कर सकते हैं मिट्टी मिला के, तो ये फिर से तैयार हो जाएंगी। और मेरे ये जो फूल आ रहे हैं ये सब मैं इस तरह के ही पानी का यूज़ करती हूँ। तो आप भी करिएगा प्लीज़ और बताइएगा कि मेरा वीडियो कैसा लगा। अगर आपके लिए थोड़ा भी इंफॉर्मेटिव रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और आप मेरे चैनल पे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए ना। Okay, bye bye.